Hello everyone, welcome back. आज की वीडियो में हम बना रहे हैं ये soy wax candle. तो मैं पूरा आपको डिटेल में बताने वाली हूँ कि कैसे हम soy wax candle बना सकते हैं। तो यहाँ मैं सबसे पहले ले रही हूँ ये soy wax. तो आपको मैं एक बार दिखा देती हूँ कि ये जो है ये है paraffin wax, जो नॉर्मल हम कैंडल बनाते हैं उसमें यूज़ करते हैं। और ये जो दूसरे वाला है ये है soy wax. तो जो soy wax होता है वो थोड़ा सा क्रीमी होता है, सॉफ्ट भी होता है और ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव रहता है जो आपका नॉर्मल वैक्स होता है उससे। तो अब हम इसको अपने कंटेनर में डाल लेंगे। उसके बाद मैं इस कंटेनर को इंडक्शन के ऊपर रख देती हूँ और इसका टेम्परेचर मैं 200 डिग्री सेल्सियस पे सेट कर देती हूँ। अब ये धीरे-धीरे जो है वो पिघलता रहेगा। अगर आप चाहें तो आप गैस के ऊपर भी बिल्कुल सिम करके गैस को रख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा वैक्स जो है वो मेल्ट हो चुका है। अब हम इस वैक्स को जो है वो ट्रांसफ़र कर देंगे अपने कंटेनर्स में। तो आप ग्लास कंटेनर ले सकते हैं, टिन के कंटेनर आप ले सकते हैं। तो 10 से 15 मिनट के बाद हम इसके अंदर जो भी आप कुछ फ्लावर्स हैं वो ऐड करना चाहते हैं तो वो हम 10 से 15 मिनट के बाद ऐड करेंगे। तो अब हम बना रहे हैं Aroma candle. तो उसके लिए आपका जो वैक्स है वो थोड़ा सा ठंडा होना चाहिए। आप उसको ऐसे करके देख लीजिए, अगर वो साइड में लेयर बन रही है तो वो आपका सही है कि आप उसके अंदर जो है वो ऑयल डाल सकते हैं। तो अब मैं इसको इस कंटेनर में डाल लेती हूँ और उसके बाद जो भी essential oil आप यूज़ करना चाहते हैं, यहाँ पे मैं ले रही हूँ ये सैंडल fragrance, तो इसकी टेन ड्रॉप्स मैं इसके अंदर डाल दूँगी। तो अगर आप ये बहुत ज़्यादा, मतलब अगर आपका वैक्स ज़्यादा गर्म है तब आप इसको डालते हैं तो आपका जो ऑयल है वो बर्न हो जाएगा और उसमें खुशबू की जगह थोड़ा सा स्मेल आ सकती है। तो आपको देखना है कि जो टेम्परेचर है वो डाउन होना चाहिए जब आप उसके अंदर ऑयल डाल रहे हैं। इसके बाद हम इसको पाँच से दस मिनट तक रख देते हैं। इसके बाद ये कुछ मैं स्पाइसेस ले रही हूँ जो कि मैं इसके ऊपर डाल दूँगी और बिल्कुल हल्के हाथ से इसको मैं हल्का हल्का प्रेस कर देती हूँ, क्योंकि वैक्स जो है वो अभी काफ़ी सॉफ्ट है तो आप ज़्यादा उसको प्रेस ना कीजिएगा, बिल्कुल हल्के हाथों से इन चीज़ों को आप रखते जाइएगा।
यहाँ पे मैं ले रही हूँ ये फ्लावर्स वगैरह, तो इसको इसके ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे और उसके बाद हल्के हल्के इसको भी प्रेस कर देंगे। तो इसी तरीके से हम अपनी तीनों कैंडल्स को डेकोरेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे जितना भी candle making से रिलेटेड मेरा material है वो मैं एक ही डीलर से लेती हूँ और उनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इसके बाद हमें इसको सात से आठ घंटे के लिए रखना है। तो सात से आठ घंटे के बाद हमारी कैंडल कुछ इस तरह से दिख रही है और अब जो भी एक्स्ट्रा थ्रेड वगैरह है उसको मैं कट कर लेती हूँ और ये जो कंटेनर है इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर देते हैं। और जो आपकी जो scented candle जो आप बना रहे हैं तो उसको आप जो है वो कवर करके रखिएगा ताकि उसकी जो fragrance है वो उसी के अंदर रहे, वो उड़े नहीं। Bye bye guys.